नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Adv Tulsi Ram Singh. तो आप सभी लोगों का स्वागत है। आज इस वीडियो में जानेंगे खास तौर पर जब आप लोन लेते हैं, आप फाइनेंस कोई चीज़ कराते हैं, तो वहाँ पे होता क्या है, payment and settlement system act के तहत आप लोगों को नोटिस जब आता है तो आप लोगों को पता चलता है कि अरे आपके अगेंस्ट तो केस किया गया है। तो इस चीज़ पर ये जो नोटिस आता है, आप चेक भी नहीं देते फिर भी आपके ऊपर एक केस दायर हो जाता है, एक मुकदमा दायर हो जाता है। पहले के समय में जब आप कर्जा लेते थे, उधार लेते थे या कोई चीज़ फाइनेंस करवाते थे, ठीक है, फाइनेंस का मतलब तो आप लोग समझते होंगे, जब फाइनेंस करवाते थे तो होता क्या था, आप जिससे फाइनेंस करवाते, जो डीलर होता था उसको अपना एक ब्लैंक चेक देते थे। जब आप चेक देते थे उस पर सिग्नेचर करके देते थे, सिक्योरिटी के तौर पे रखता था। जब आपका, आप अपना ईएमआई नहीं भरते थे तो वो डीलर या जो फाइनेंस कंपनी होती थी वो उस चेक को बाउंस करवाते थे, यानी उस चेक में अमाउंट भर के उसको अपने अकाउंट में डालती थी। वो पैसा आपके अकाउंट में ना होने के कारण से वो चेक बाउंस हो जाता था। फिर आपके अगेंस्ट 138 के तहत, यानी चेक बाउंस का केस जो ni act होता है, अंडर सेक्शन 138 ni act के तहत आपके अगेंस्ट कार्रवाई करता था, जो कि चेक बाउंस से रिलेटेड कानून होता है जिसके तहत किया जाता था। अब चूंकि जब सारी चीजें डिजिटल हो रही हैं, मैक्सिमम लोगों के पास चेक नहीं होते हैं, क्योंकि अब जब ऑनलाइन payment चलने लगा, यूपीआई payment और बड़े सारे payment चलने लगे, या भारत payment हो गया, बड़े सारे गूगल पे, फोन पे, बड़े सारे payment के तरीके डिजिटल आ गए हैं, तो पलक झपकते ही ट्रांसफर हो जाता है पैसे। तो लोगों ने चेक यूज करना बंद कर दिया, लोगों के पास चेक नहीं होता था। अब जो फाइनेंस कंपनी होती थी या जो कर्जा देने, लोन देने वाली कंपनियां होती थी, तब उनके लिए बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो गई थी कि अब वो कैसे अपना व्यापार बढ़ाएं। तो उसके लिए लाया गया payment and settlement system act लाया गया, ठीक है, 2007 में लाया गया था। इसको लाया गया ताकि व्यापार को और बेहतरीन तरीके से बढ़ाया जा सके। अब इस, जब इस नियम को लाया गया तो इसमें अभी तक जब आप कोई चीज़ फाइनेंस करवाते थे या कोई चीज़ लोन लेते थे जब कभी, तो चेक के माध्यम से आपके ऊपर केस होता था। तो cheque Bounce Case में 2080 के आसपास इसमें कुछ अमेंडमेंट लाया गया था और इसमें 2 साल की सजा का प्रावधान कर दिया गया, क्योंकि जो चेक बाउंस के केस थे इसमें बहुत ज़्यादा बढ़ते चले जा रहे हैं, या तो कोर्टों में चेक बाउंस के केसेस, ni act के केसेस बढ़ते जा रहे थे। तो इस चीज़ को कंट्रोल करने के लिए इसको क्रिमिनल कैटेगरी में लाया गया, मतलब इसको क्रिमिनल केस की कैटेगरी में लाया गया। और इसमें यह भी कहा गया कि अगर जो इसका दोषी होगा उसको कम से कम 2 साल की सजा मिलेगी और जुर्माना भी दिया जा सकता है। कुछ दिन बीतने के बाद में अब जब सारे, जैसे कि मैंने आप लोगों को अभी बताया कि जब डिजिटल सारी चीज़ें चलने लगी, payment भी ऑनलाइन होने लगा, धीरे धीरे कम हो गया, लोगों ने चेक को यूज करना बंद कर दिया, सारी चीज़ें ऑनलाइन हो गया, IMPS हो गया, ECS हो गया, नैच हो गया और NFS हो गया। तो इनके माध्यम से जब पैसा देने लगे तो इस इन चीज़ों की जरूरत पड़ना बंद हो गया। तो पहले क्या था, जब आप चेक देते थे, चेक बाउंस होता था, उसके बाद आपके अगेंस्ट कार्रवाई की जाती थी। अगर आपका कोई एक भी payment अगर मिस हो जाता है, खास तौर पर जो आपका इंस्टॉलमेंट होता है वो मिस हो जाएगा, बाउंस हो जाएगा। वो बाउंस कैसे होता है तो आप लोगों को बताना चाहूँगा। जब आप ऑनलाइन, जब आप लोन अप्लाई करते हैं या लोन लेते हैं या कोई चीज़ फाइनेंस करवाते हैं, ठीक है, तो आप, आपका ऑटो डेबिट होता है। आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ समझना जरूरी होगा, पैन कार्ड, आधार कार्ड और आपका बैंक अकाउंट और आपका मोबाइल नंबर, ये सारे एक दूसरे से लिंक हैं, ये बात आप लोग जानते हैं। जब आप लोन लेने जाते हैं तो जो एग्रीमेंट का पेपर होता है वो भी जब ऑनलाइन चेक करते हैं ना, उसी समय आपका एग्रीमेंट का पेपर आता है। अगर आप लोन के लिए तैयार होते हैं या कोई चीज़ फाइनेंस करवाने के लिए तैयार होते हैं, कंपनी उसी समय आपका एक एग्रीमेंट भरती है। वो एग्रीमेंट कैसे वेरीफाई होता है? ओटीपी के द्वारा, आपके आधार नंबर से, चूंकि आधार कार्ड से सारी चीज़ें लिंक है, वहीं पे आपका वेरीफाई हो जाता है। जब वेरीफाई हो जाता है, सहमति वहीं पे मिल गया, ओटीपी अगर डाला गया, वेरीफाई किया गया तो आपकी सहमति मिल गया। वहीं पर अब चूंकि इनको ऑनलाइन करने के लिए उसी एग्रीमेंट के साथ में एक आपका फॉर्म होता है जिसको ECS कह सकते हैं या नैच कह सकते हैं। तो ये जो फॉर्म होता है उस पर भी आपके ओटीपी के माध्यम से उस पर भी वेरिफिकेशन मिल जाता है, मतलब उस पर भी आपके सिग्नेचर हो जाते हैं, आधार कार्ड वाला सिग्नेचर उस पर आ जाता है, आधार कार्ड और पैन कार्ड वाला दोनों आ जाते हैं। उस ये सारी वेरिफिकेशन होने के बाद में आप लोन ले लेते हैं और आपका महीने से हर महीने में आपके अकाउंट से पैसा डिडक्ट होना शुरू हो जाता है। कभी-कभी क्या होता है, जब आपका जो इंस्टॉलमेंट होता है वो डिफॉल्ट हो गया, बाउंस हो गया, जिसको आप ECS bounce कह सकते हैं या नैच बाउंस कह सकते हैं या NFS bounce कह सकते हैं। खासतौर पर नैच या ECS bounce होता है के माध्यम से ही जो फाइनेंस कंपनी होती है पैसा लेती है, मतलब हर महीने इंस्टॉलमेंट आपके अकाउंट से डिडक्ट होता रहेगा। अब जैसे ही बाउंस होता है, डिडक्ट होना बंद हो गया, कांटेक्ट करेगी आपसे, पैसे की मांग करेगी। जब आप पैसा नहीं देते हैं तो कंपनी क्या करती है, आपको लीगल नोटिस देती है। लीगल नोटिस देने के बाद में आपसे पैसे की मांग करेगी। अगर आप पैसे दे देते हो ठीक है, नहीं तो आपके अगेंस्ट केस करेगी। जब आपके अगेंस्ट केस करते तो आपको summon भेजा जाता है। और जब summon आता है यानी कि जब नोटिस आता है तो देखिए नोटिस दो तरीके से होते हैं। एक तो लोग उसको नोटिस को, summon को, जैसे आए दिन मेरे पास ऐसे क्वेरी आती रहती है कुछ लोग सम्मन को ही वारंट समझ लेते हैं। तो आप लोगों को ये सबसे पहले क्लियर करूंगा कि वारंट और सम्मन क्या अलग अलग चीज़ है और वारंट कितने प्रकार के होते हैं। तो जैसे जब कोर्ट से सम्मन आता है तो पहला, दूसरा, तीसरा सम्मन आता है, उसमें कोई दिक्कत नहीं होती है। लेकिन जब सारे सम्मन पे आप कोर्ट में पेश नहीं होते हैं तो जो कोर्ट होती है, कोर्ट क्या करती है, एसएचओ के थ्रू आपको एक पहले बेलेबल वारंट देती है, बीडब्ल्यू यानी कि बेलेबल वारंट आपके नाम से भेजा जाता है और आपको कोर्ट में पेश होने की बात कहा जाता है। इसके बावजूद अगर आप नहीं पेश होते हैं तो आपको एनबीडब्ल्यू वारंट भेजा जाता है, नॉन बेलेबल वारंट भेजा जाता है। तो आप लोगों को पता है जो नॉन बेलेबल वारंट होता है, ठीक है, चूंकि अच्छा नहीं है, उसमें आपको अपना बेल करवाना पड़ता है। तब नॉन बेलेबल वारंट पर आप जब कोर्ट में जाते हैं तो वहां आपको बेल करवाना पड़ता है। एक चीज और बताऊंगा, इसकी जो सुनवाई अधिकतर होती है, payment and settlement system act हो गया, यानी पासा एक्ट शॉर्टकट में कह सकते हैं, या फिर चेक बाउंस का मामला हो गया, इनकी जो सुनवाई होती है वो बीसी माध्यम से होती है, यानी वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से होती है। अगर आप समन पे ही पहुंच जाते हैं तो बड़ी अच्छी बात है, तो आपके अगेंस्ट वारंट इशू नहीं होता है। मैं तो ये कहूंगा अगर आप लोग के अगेंस्ट सम्मन आता है, ठीक है, तो आप सम्मन में जाइए, डरिए मत, जो भी चीज़ है वहां पे जाके समझिए, लेकिन ना जाना, उसको इग्नोर करना गलत बात है। फिर आप के अगेंस्ट वारंट होगा, आप बेल कराओगे, फिर आपका ज़्यादा पैसे खर्च होंगे, आपको परेशानी होगी। नहीं करवाते तो आपको जेल भी जाना पड़ सकता है, क्योंकि इसमें भी cheque Bounce Case में और payment and settlement system act यानी पासा एक्ट, दोनों में दो साल का सजा का प्रावधान है, तो आपको जेल जाना पड़ सकता है। इसलिए कहता हूं जब summon आए आप किसी एडवोकेट से या आप किसी लीगल प्रैक्टिशनर से आप संपर्क कीजिए और उनसे सलाह लीजिए। कोर्ट से summon आता है, इग्नोर बिल्कुल मत कीजिए। तो जो लोगों के सवाल होते थे कि हमने तो कुछ किया नहीं, फिर हमने तो कुछ दिया नहीं कंपनी को, फिर ये नोटिस कैसे आ गया, हमने चेक भी नहीं दिया। काफी लोग पूछते हैं मुझसे कि हमने तो चेक भी नहीं दिया था फिर भी। तो आप लोगों को वही चीज मैं बताना चाहता हूं, जब आप चेक नहीं देते फिर भी बाउंस हो जाता है, उसका रीजन यही होता है, जब आप लोन लेते हैं, जब आप कोई चीज फाइनेंस करवाते हैं, तो उसी के साथ में एक आपका ईसीएस का और नैच का ना एक फॉर्म होता है जिसपे भी आपकी स्वीकृति ली जाती है, आपका सहमति ली जाती है, ठीक है। उसके बाद में वो फॉर्म उसी का सबमिट हो जाता है। जब आपका जो इंस्टॉलमेंट होता है वो बाउंस होता है और फिर आपके अगेंस्ट वैसे भी आप अपराधी बन जाते हैं जैसे वो बाउंस होता है, तो वही से बाउंस हो जाता है, उसमें कुछ देने की जरूरत नहीं होती है, बस वेरिफिकेशन करते हैं जो ओटीपी के माध्यम से करते हैं, वही बहुत बड़ी चीज होती है। तो एक चीज और समझ लीजिए, जो वेरिफिकेशन है, जो ओटीपी का वेरिफिकेशन है, वो बहुत इंपॉर्टेंट चीज होता है। इतना अगर आप लोग समझ गए तो आगे बढ़ता हूं। नोटिस आ गया या summon आ गया या वारंट आ गया, आप कोर्ट में पेश हो गए। अगर अब इसके बाद अगर आप अपने केस को सेटल करना चाहते हैं, अगर आप कोर्ट कचहरी के चक्कर में नहीं पड़ना चाहते हैं, तो करना क्या होगा, आपको करना क्या होगा, शाम आप कोर्ट में जाके बोल सकते हैं या अपने एडवोकेट के माध्यम से बोल सकते हैं कि मुझे केस में सेटल करना है, तो कोर्ट आपको मेडिएशन सेंटर में भेज देगी, वहां पर जाकर आप अपने केस को सेटल कर सकते हैं। इसके बाद में अगर आपको लड़ना है, कॉन्टेस्ट करना है, फिर तो अलग बात है, एडवोकेट हायर कीजिए और केस को लड़िए। लेकिन मेरे हिसाब से इस केस को सेटल करना ही बेहतर होता है। हाँ, अगर उन्होंने जो फाइनेंस कंपनियां उन्होंने अनर्गल तरीके से अगर उस पर ब्याज लगा रखा है इंस्टॉलमेंट पे, तो वो बात अलग है, फिर तो आपको लड़ना पड़ेगा। लेकिन अगर आप सेटलमेंट करना चाहते हैं तो आप लोगों को बताना चाहूँगा, सुप्रीम कोर्ट की एक गाइडलाइन है, एक जजमेंट है, जिसके बारे में आपके साथ में जिक्र करूंगा। दामोदर एस प्रभु वर्सेस बाबालाल सैयद 2010 का जजमेंट है, जिसमें माने सुप्रीम कोर्ट द्वारा बताया गया था कि अगर चेक बाउंस का केस हो या फिर payment and settlement system act का केस हो, जो 25 सेक्शन 25 के तहत आपको जो केस डालते हैं आपके अगेंस्ट, उसकी बात मैं कर रहा हूं। इन दोनों केसेस में कोई भी व्यक्ति अगर चाहे तो केस को किसी भी चरण में सेटल कर सकता है। चरण मतलब आप समझ रहे हैं, किसी भी स्टेज में कोई भी आरोपी अगर शुरुआती चरण में ही केस को सेटल करना चाहता है तो 10% के साथ में सेटल किया जा सकता है। अगर इसी को लास्ट में करेगा तो भाई थोड़ा बढ़ जाएगा, हाई कोर्ट में करेगा तो ये 15% के साथ में सेटल किया जा सकता है, और अगर सुप्रीम कोर्ट में करेगा तो 20% के साथ में इस केस को सेटल किया जा सकता है। लेकिन आपको उसी समय बोलना होगा कोर्ट में कि हम केस को सेटल करना चाहते हैं। मेरे हिसाब से अगर माना जाए तो आप केस को सेटल कर लो तो भी बेहतर होता है, क्योंकि उसमें कुछ आप गलत ठहरा नहीं सकते हैं। आपके, आपका स्वीकृति होता है, आपका वेरिफिकेशन होता है, ओटीपी वेरिफिकेशन भी साथ में होता है। या अगर ये ऑनलाइन नहीं हुआ ऑफलाइन भी होगा तो आपका जो एग्रीमेंट होगा आपकी फाइनेंस कंपनी के साथ में, ठीक है, आप लोन ले रहे हैं तब भी, तो वहां पे एक ईसीएस का फॉर्म या नैच का फॉर्म जरूर भरा जाएगा और उस फॉर्म को ही बाउंस करवाया जाता है जब आपका जो इंस्टॉलमेंट होता है वो डिडक्ट होना बंद हो जाता है, मतलब वो जो आपका ऑनलाइन इंस्टॉलमेंट बाउंस होना शुरू हो जाता है तो वहीं से आपका अपराध शुरू हो जाता है, अपराधी हो जाते हैं आप, और जिसमें दो साल का सजा का प्रावधान है। तो ऐसे जब केसेस आए तो घबराना नहीं है, आप कोर्ट जाइए, नोटिस आता है तभी जाइए कोर्ट में और केस को वहां सेटल करने की कोशिश कीजिए। अगर आप जेल चले गए, पैसे नहीं दोगे तो ऐसा नहीं है कि आप पैसे देने से बच जाओगे, पैसा तो आपका वैसे ही खड़ा रहेगा। आप जेल से तभी बाहर निकलोगे जब वो पूरा पैसा पे करोगे। चेक बाउंस का मामला जो ni act होता है 138 और payment and settlement system act, ये दोनों एक दूसरे के जुड़वा भाई हैं, जुड़वा भाई जिनका रंग रूप सब कुछ एक जैसा, बस थोड़ा सा परिवर्तन होता है समय का। तो आशा करता हूँ ये चीज आप लोग समझ गए होंगे। क्या इससे रिलेटेड अगर आप लोगों का कोई सवाल है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। मैं Adv Tulsi Ram Singh फिर मिलूंगा ऐसी लीगल टॉपिक अपडेट लेकर, तब तक के लिए आप सभी लोगों को जय हिंद।